अच्छा अस्सलाम वालेकुम तो finally second part of chapter one is going to start. आज हम शुरू कर रहे हैं पैटी कैश से और बहुत मज़े के टॉपिक्स होने वाले हैं। आप लोग बहुत इंजॉय करने वाले हो आज के लेक्चर में। मतलब आपको मैं ऐसी रियल लाइफ एग्जांपल्स दूँगा ना कि आप लोगों को मज़ा आएगा। अच्छा पैटी कैश क्या होता है? आपको पता है मैंने, हमने कहाँ से एग्जांपल्स शुरू की थी कि स्कूल से हमने एग्जांपल्स शुरू की थी कि स्टूडेंट्स जाते हैं, उनके पास पढ़ते हैं तो वो सर्विसेज देते हैं तो उसे बिज़नेस कहते हैं, बिज़नेस प्रॉफिट मेकिंग के लिए होता है। इसके अलावा हमने क्रेडिट परचेज पढ़ा है कि जो जिसके पैसे आपने देने हो, कर्जे पे कोई चीज़ ख़रीदो, क्रेडिट सेल पड़ा है, कर्जे पे कोई चीज़ बेचो, पेबल पड़ा है जो हमने कर्जा देना है, रिसीवेबल पड़ा है जो कर्जा हमें वापस मिलना है, जो हमारा एसेट होता है। तो ये सब चीज़ें हमने पढ़ी हैं। आज हम शुरू करें पेटी कैश। अब पेटी कैश क्या है? कैश तो आपको पता है पैसे, पैसा तो सबको पता है क्या है, लेकिन ये पेटी कैश क्या चीज़ है? तो पेटी कैश बहुत ईजी टॉपिक होने वाला है। मैं आपको एक एग्जांपल देने वाला हूँ, ठीक है। अब स्कूल की एग्जांपल देता हूँ। अब स्कूल में आपको पता है टीचर्स होते हैं और टीचर्स की ब्रेक भी होती है जब उनका वो फ्री पीरियड होता है। अब उस फ्री पीरियड में वो चाय भी पीते हैं, ठीक है, उनको एक समोसा भी मिलता है, क्योंकि मैं जिस स्कूल में था वहाँ टीचर को एक समोसा मिलता था। तो आपको पता होगा कि टीचर्स को कोई ना कोई कभी बिस्किट मिलता है या उनको कुछ एक आ, पहले से एक चीज़ सेट हुई होती है कि यार टीचर को ना ब्रेक में चाय के साथ ये मिलेगा। अब मैं ऑफिस जाता हूँ, मुझे चाय मिलती है, अगर मैं उनसे बिस्किट मांगता हूँ तो मुझे वो भी मिल जाता है। अब मैं उस चाय के पैसे तो नहीं देता ना, अच्छा ठीक है, वो मेरे लिए फ्री होती है, वो मेरे लिए सेट होती है। इसके अलावा अब मैं ऑफिस में हूँ, मैं अपनी एग्जांपल दूँ तो मैं ऑफिस जाता हूँ, मुझे टिश्यू बॉक्स चाहिए तो मैं एक पेज पे लिखता हूँ मुझे टिश्यू बॉक्स चाहिए, साइन करता हूँ, मैं देता हूँ, मुझे टिश्यू बॉक्स आ जाता है। मुझे कुछ भी चाहिए, मुझे एक मार्कर चाहिए, मुझे एक पेन चाहिए, तो मैं अपनी डिमांड बताता हूँ, मुझे दे देते हैं। अच्छा अब ये सोचें कि अगर वो बिज़नेस उनके पास अगर वो पेन ना हो, वो टिश्यू पेपर अभी उनके पास नहीं पड़ा उनके पास, तो वो अब जाएंगे ख़रीदने के लिए बाद, तो वो कौन से पैसे यूज़ करेंगे? अब ये तो नहीं होगा कि वो फाइनेंस के पास जाएंगे, मतलब जो एक डिपार्टमेंट होता है जो सारे कंपनी के पैसे मैनेज कर रहा होता है, फिर वो जाएंगे सीईओ के पास, उससे पैसे लेंगे कि यार मुझे पैसे दो बैंक से। इस सिस्टम को करते करते तो उनके दो तीन दिन ही लग जाएंगे, क्योंकि देखें यहाँ पर मैं आपको एक टॉपिक पढ़ाने वाला हूँ, कंट्रोल ओवर ट्रांजैक्शंस। हर कंपनी में ना कुछ ट्रांजैक्शंस के ऊपर ना कंट्रोल लगा होता है। लाइक अगर आपने कोई पैसे लेने ना फाइनेंस से, तो आपने एक डॉक्यूमेंट्स बनाना होता है, फिर उसको साइन करवाना होता है, फिर वो अप्रूव होता है, ठीक है। ये जो बातें मैं बोल रही हूँ आपको आगे समझ आ जाएंगी, अभी थोड़ा सा खाली उसका थोड़ा सा तो हल्का फुल्का समझो, तो वो एक पूरा एक बड़ा प्रोसेस हो जाता है। तब उस बड़े प्रोसेस को करते करते तो दो दिन गुजर जाएंगे। पेन तो मुझे आज चाहिए था, टीचर को चाहे तो आज भी लानी थी, तो उसके लिए क्या बिजनेसेस ने किया, हर बिजनेस जो उनका डिपार्टमेंट होता है एडमिन, या जो फ्रंट डेस्क वाले होते हैं, या जो आप लोग जिनके पास एडमिशन करवाने जाते हैं वो होते हैं, या कोई उन्होंने एक स्पेसिफिक बंदा रखा होता है जिसके पास ना दिन का आप समझो कि सुबह आए हैं तो स्कूल वालों ने ना एक हज़ार रुपये रोज़ाना उस बंदे को दे दिए कि यार कुछ चाय के लिए कोई सामान लाना हो, कोई पेन लाना हो, तो आप इस एक हज़ार रुपये में से खर्चा करो, आपको किसी किस्म का कोई अप्रूवल लेने की ज़रूरत नहीं है। हाँ उसको ये बताया होता है कि ये ये चीज़ पे आप खर्च कर सकते हो। अब ऐसा भी नहीं है कि मुझे अब घर के लिए चीनी चाहिए तो मैं उसको कहूँ यार वो चीनी ले आओ। ऑब्वियसली वो मेरे अपने घर का एक्सपेंस होगा, वो ऑफिस वाले ऑफिस रिलेटेड तो एक्सपेंस नहीं है ना। अब मुझे हाँ चाय पीनी है या मुझे मार्कर चाहिए या पेन चाहिए तो मैं जाके उस बंदे को कहूँगा, वो बंदा इस हज़ार रुपये में से पैसे निकालेगा और वो जाके वो चीज़ ख़रीदेगा। अच्छा अब बीस रुपये का पेन था, अब उसके बाद नौ सौ अस्सी रुपये पड़े होंगे ना उसके दराज में, उसने दराज में एक हज़ार रुपये रखे जिसे हम टिल भी कहते हैं, ठीक है, टिल जिसमें सारा रिकॉर्ड रखा जा रहा होता है। अच्छा अब नौ सौ टिल वैसे गले को भी कहते हैं, वो आप लोग जिसमें बचपन में पैसे जमा करते थे ना उससे भी कहते हैं। अच्छा अब ये नौ सौ अस्सी रुपये पड़े, फिर उसके बाद जाके वो एक मार्कर, एक और एम्प्लॉय ने मार्कर का है, फिर एक और ने कुछ का है, करते कराते उसके पास ना दिन के एंड पे छः सौ रुपये पड़ा है। अब छः सौ रुपये तो पड़ा हुआ है। अब आएगी फाइनेंस टीम, अब आएगा फाइनेंस का बंदा, उससे कहेगा यार सुबह जो हज़ार रुपये दिए तो मुझे उसका शाबा बताओ, रिकॉर्ड बताओ कि तुमने हज़ार से छः सौ कर दिया, मुझे बताओ रिकॉर्ड क्या है, तुमने कहाँ कहाँ खर्च किए। अब वो सोचने के लिए बैठ जाएगा, ओ भाई शिट, मैं तो पता नहीं क्या क्या लेकर आया था सारा दिन, अब मुझे याद नहीं है। अब उसके लिए क्या तरीका होता है, पेटी कैश वाउचर्स। अब ये क्या होते हैं पेटी कैश, तो आपको समझ आ गई है कि जो पैसे उसने डे बाय डे के छोटे छोटे एक्सपेंसेस के लिए रखने होते हैं अपने पास, किसी स्पेसिफिक बंदे को बिजनेस रखवा, बिजनेस वो ने रखा होता है एक स्पेसिफिक बंदा जिसके पास थोड़े से पैसे पड़े होते हैं, उससे पेटी कैश कहते हैं। अब जब वो बंदा एक हज़ार रुपये में से ना बीस रुपये का पेन लेने जाएगा तो वो बीस रुपये से निकालेगा, तो बाकी बचेंगे नौ सौ अस्सी रुपये, और वो एक पेटी कैश वाउचर साथ रख देगा जिस पे लिखेगा मार्कर डिमांडेड बाय Moeez, और मेरा साइन भी ले लेगा, अपना भी साइन कर लेगा, और ये उस बीस रुपये की जगह रख लेगा। अब नौ सौ अस्सी रुपये कैश पड़ा होगा प्लस बीस रुपये का वाउचर पड़ा होगा, तो ये टोटल कितने हो गए, एक हज़ार। तो इसे कहते हैं पेटी कैश वाउचर। अब जब फाइनेंस टीम आएगी तो उसने चार सौ रुपये के जो एक्सपेंसेस किए होंगे वो तो किए हुए हैं ना। अब फाइनेंस टीम को बताएगा ये देखो मेरे पास तो छः सौ रुपये हैं, लेकिन मेरे पास चार सौ रुपये के पेटी कैश वाउचर भी पड़े हुए हैं ना। अब कहेगी फाइनेंस टीम हाँ अब तुमने सही काम किया है ना, अब हमें रिकॉर्ड मिल रहा है कि हमने हज़ार रुपये, तुमने हज़ार रुपये किधर किधर खर्च किए हैं। जैसे कि अब एक और एग्जांपल देता हूँ, कोई बिजनेस चल रहा है और कोई गेस्ट आ जाता है, उनका कोई मीटिंग होनी है और कोई गेस्ट आ जाता है और अब उस जो जिसके साथ मीटिंग होनी है, जिस मैनेजर के साथ, वो तो बिजी है अभी। अब उस गेस्ट को क्या करेंगे, वैसे ही बिठा देंगे, कोई चाय शाय पिलाएंगे, उसको कोई बिस्किट विस्किट देंगे। अब वो बिस्किट अगर उस गेस्ट को खिलाना है तो अब ये तो नहीं है कि वो अप्रूवल होंगे और दो दिन बाद जाकर उस गेस्ट को फिर बुलाएंगे कि यार आओ तुम्हें वो बिस्किट नहीं खिलाए थे, बिस्किट खिलाने। नहीं भाई, उसी वक्त बिस्किट खिलाने हैं, तो उसी के लिए पेटी कैश होते हैं। अब ठीक है, पेटी कैश से आपने पैसे तो ले लिए, किसी डिलीवरी वाले को, किसी राइडर को आपने कहा यार बिस्किट लेकर आओ, उसमें कुछ रखना भी तो है ना, जो चालीस रुपये या पचास रुपये का बिस्किट आ रहा है उसकी जगह कोई प्रूफ भी तो हो ना कि वो बिस्किट आया था। ठीक है, होप सो कि आपको पेटी कैश का एक सिस्टम समझ पड़ गई होगी। पेटी कैश क्या होता है समझ पड़ गई होगी बहुत ईजीली। देखो यहाँ पर लिखा है payment for small office expenses such as coffee, biscuit, stamps, payment for taxi fares, मतलब किसी मैनेजर ने किसी काम के लिए मार्केट जाना है, ओहो लैपटॉप क्यों बंद हो गया, अच्छा किसी काम के लिए मार्केट जाना है तो उसके लिए वो पेटी कैश से पैसे ले लेगा।
अच्छा कोई एम्प्लॉय बीमार हो गया तो उसको फ्लावर्स भेजने हैं तो उसके लिए इधर से पैसे निकाल लिए जाएँगे। डिफरेंट ये छोटी छोटी चीज़ें सारी लिखी हुई है, आप पढ़ लेना बहुत ईजी है, जो मैंने बोला है वही यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। अब पे रोल क्या होता है? देखो, आप स्कूल था, स्कूल के पास बच्चे आ रहे थे पढ़ने के लिए, टीचर्स उनको पढ़ा रहे थे। अब वो बिजनेस तो है स्कूल का सर्विसेज देने को, वो पैसे तो कमा रहा है उसका ओनर, लेकिन भाई जो वो मैंने बिजनेस की डेफिनेशन अब याद हो बताया था, एक या एक से ज़्यादा बंदे मिल के जब एक बिजनेस को अपने ओनर्स को प्रॉफिट देने के लिए काम करते हैं। अच्छा वो एक से ज़्यादा जो एक बंदा तो चलो ओनर है, उसको तो प्रॉफिट मिल रहा है at the end of the month या at the end of the year, लेकिन वो जो बेचारे मिल के साथ काम कर रहे हैं उनको भी तो कुछ मिलना है ना यार। टीचर्स जो काम कर रहे हैं, जो टीचर्स अपनी सर्विसेज दे रहे हैं, जो पढ़ा रहे हैं, जो इस ऑब्जेक्टिव के लिए काम कर रहे हैं कि स्कूल के ओनर को या बिजनेस के ओनर को प्रॉफिट होगा, कोई एम्प्लॉय काम कर रहा है तो उसको भी तो कोई पैसे मिलने चाहिए ना यार, उसकी भी तो कोई कॉस्ट होगी ना। तो उसको जो पैसे बिजनेस देता है, उसको जो पैसे बिजनेस देता है उसे पे रोल में लाया जाता है, उसे पे रोल में डिफाइन किया जाता है, ठीक है। अब इधर लिखा हुआ है कि हाँ, अब डिफरेंट तरीके के पे रोल के सिस्टम हो सकते हैं। मोस्टली जो होते हैं वो महीने के आखिर में पे किया जाता है। पूरा महीना आप अपने बिजनेस को अपनी टाइम दोगे, अपना सब कुछ दोगे और महीने के आखिर में आपको बिजनेस पैसे दे देगा। सिंपल, बहुत सिंपल है। कुछ बिजनेस ऐसे होते हैं कि जिसमें आपको दो हफ्ते बाद पेमेंट मिलती है, कुछ बिजनेस ऐसे होते हैं जिसमें आपको एक हफ्ते बाद मिलती है, कुछ बिजनेस होते हैं आपको साल बाद मिलती है। डिफरेंट तरीके होते हैं, डिफरेंट हर सिस्टम का अपने प्रोटोकॉल होते हैं, हर सिस्टम के अपने एस ओ पीज होते हैं। अच्छा, और कुछ फ्रीलांस वाले भी होते हैं, उसमें आप अपने एम्प्लॉय खुद ही होते हो, अपने बॉस भी खुद ही होते हो, तो उसमें आपको डिपेंड करता है आपने कितना काम। अच्छा हाँ, कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयज़ भी होते हैं। कुछ कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयज़ ये होते हैं कि अब एक कंपनी है वो आ, महीने में दस दफ़ा दस दिन ना आ, पेन बनाती है। वैसे उसका बिजनेस है मार्कर बनाने का, लेकिन वो दस दिन पेन बनाती है। पेन बनाने के लिए उनको स्पेशलाइज लोग चाहिए होते हैं। वो स्पेशलाइज लोग सिर्फ दस दिन आते हैं, तो उनको सिर्फ दस दिन के पैसे मिलते हैं, ठीक है। तो वो होता है कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयज़, उन्होंने वो कॉन्ट्रैक्ट पे रखे होते हैं। अच्छा, मैं आपको एक और बात बताऊँ, आप किसी भी ऑफिस गए हो, आपने देखा होगा वहाँ सिक्योरिटी गार्ड खड़ा होता है, ठीक है, सिक्योरिटी गार्ड खड़ा होता है, लेकिन उसने अगर आप यूबीएल बैंक जाते हो तो यूबीएल का यूनिफॉर्म पहन के नहीं खड़ा होगा, वो जिम सिक्योरिटी का लेके खड़ा होगा, जेड I am S, किसी न किसी सिक्योरिटी कंपनी का होगा। तो वो जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयज़ होते हैं, जिनके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ होता है किसी दूसरे थर्ड पार्टी के थ्रू। मतलब यूबीएल बैंक है, वैसे एग्जांपल ले रहा हूँ, यूबीएल बैंक है, वो गया जिम सिक्योरिटी के पास, हमें इतने सिक्योरिटी गार्ड चाहिए, ठीक है, आपको मिल जाएंगे, वो सिक्योरिटी गार्ड आ जाते हैं। तो वो पेमेंट्स जो वो होते हैं वो कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयज़ होते हैं, वो यूबीएल के अपने एम्प्लॉयज़ नहीं होंगे, ठीक है। पे रोल उनको भी जाएगा, लेकिन वो कॉन्ट्रेक्चुअल पे, पे रोल जाता है, ठीक है। खैर ये थोड़ी सी इधर डिस्कस नहीं हुई बात, ये बात थोड़े से थोड़ी सी एडवांस लेवल की थी, लेकिन खैर समझ जाओ थोड़ा सा।
अच्छा एम्प्लॉयज़ को डिफरेंट तरीके से उनकी वेजेस पे की जा सकती हैं कैश भी दिया जा सकता है चेक भी दिया जा सकता है बैंक ट्रांसफ़र भी हो सकता है और through the bank automated clearing system अब ये क्या होता है? अब सारी गेम तो पेरोल में यहाँ है ना पेरोल तो आसान था सैलरी सिंपल लेकिन ये बैंक ऑटोमेटेड क्लियरिंग सिस्टम क्या होता है? अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। अब एक कंपनी है, जैसे जिस कंपनी में मैं काम करता हूँ, ठीक है for example X amount salary है, ठीक है आर एस एक्स ये सैलरी है, ठीक है मेरी। अब हर महीने तो यही सैलरी है ना, कोई ज़्यादा तो नहीं है, ये नहीं है कि मैं फुल टाइम एम्प्लॉई हूँ तो मुझे कभी वो दस रुपये दे रहे हैं, कभी बीस रुपये दे रहे हैं, कभी फिर आठ रुपये दे रहे हैं, ऐसा तो नहीं है। अगर मुझे बीस रुपये पे रखा हुआ है तो मुझे वो हर महीने बीस रुपये देंगे। अनलेस अनलेस कि मेरी सैलरी ज़्यादा हो जाए, जो मोस्टली एक साल बाद होती है। ठीक है, अब बीस रुपये देंगे मुझे। अब एक कंपनी में सौ एम्प्लॉयज़ है, अब वो हर महीने बैठ के एक एक एम्प्लॉय का बैंक अकाउंट डाले, फिर उसको दस दस या बीस बीस रुपये भेजे तो वो एक बहुत हेक्टिक सिस्टम हो जाता है। वो क्या करते हैं, बैंक से एक अपना जिस बैंक के थ्रू उन्होंने सैलरीज भेजनी होती है बिजनेस क्या करते हैं, उनसे एक अपना पूरा एक कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं और वो क्या करते हैं, सब एम्प्लॉयज़ का बैंक अकाउंट नंबर डाल देते हैं, उनकी सैलरीज डाल देते हैं। और क्या होता है, हर महीने के आखिर में, हर महीने के आखिर में, ठीक है, उनको एक रिकॉर्ड चला जाता है कि यार ये एम्प्लॉय ऐसे इतने दिन काम किया है तो उसकी जो सैलरी पहले उन्होंने अगर बीस रुपये सैलरी है ना तीस दिन की, ठीक है, और उस एम्प्लॉय ने पच्चीस दिन काम किया तो वो क्या होता है कि बीस तीस दिन की सैलरी थी, लेकिन पच्चीस दिन की तो कम होगी ना, वो ऑटोमेटिकली कैलकुलेशन होती है और डायरेक्टली पेमेंट चली जाती है अकाउंट में। ये नहीं कि अब एक एक बंदा बैठ के उसको भेजे, पहले कैलकुलेशन करे कि यार अच्छा कैलकुलेटर खोल ले कि यार इसने तीस दिन काम किया तो इसको बीस रुपये मिलने चाहिए, इसने पच्चीस दिन काम किया तो इसको इतने पैसे मिलने चाहिए, करते कराते ये तो दो तीन महीने से सैलरी की कैलकुलेशन में ही लग जाए। नहीं, बस वो सिस्टम ऑटोमेटिकली खुद ही उसको बता देता है कि यार इसने पच्चीस दिन काम किया तो बीस रुपये तीस दिन की थी, तो अब खुद ही हिसाब लगा के पच्चीस दिन की सैलरी इस अकाउंट पे ऑटोमेटिकली ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन जो डेट उन्होंने सेट की होती है ऑफ द मंथ, वो ऑटोमेटिकली सैलरी चली जाती है। कोई कुछ भी आपको अप्रूवल्स की ज़रूरत नहीं पड़ती, कुछ भी नहीं पड़ता, कोई कैलकुलेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती, ऑटोमेटिक सिस्टम कैलकुलेशंस करता है, ऑटोमेटिक सैलरी जाती है और आपके ऊपर से एक बहुत बड़ा बर्डन ख़त्म हो जाता है। अच्छा, Which of the following term will be classified a payment for electricity to heat the business premises for a, of a firm for, of plumbers? अच्छा, एक प्लम्बर्स की एक फर्म है जिधर सारे प्लम्बर्स बैठते हैं, मतलब एक दुकान है, आप लोगों को मैं एग्जांपल देता हूँ, एक दुकान है वहाँ पर सारे प्लम्बर्स बैठते हैं। प्लम्बर क्या होते हैं, जो आपके घर आके वॉशरूम वगैरह के नलके वगैरह ठीक करते हैं, ठीक है। अब उनकी एक दुकान है, अब उस दुकान पे जो हीटर लगा होगा गर्मी सर्दियों में, सख्त सर्दियों में, वो जो हीटर का बिल पे करेंगे वो क्या होगा? इस दिस एक्सपेंस, परचेज होगी, रिसीट होगी या सेल्स होगी? ऑब्वियसली सेल नहीं हो सकती यार, क्यों सेल क्यों है? वो अपनी सर्विसेज तो नहीं दे रहे, रसीद तो है नहीं, वो रसीद तो देखो, रसीद तो एक अलग चीज़ है ना, वो तो आप पेमेंट करते हो तो आपको एक रसीद मिल जाती है। परचेज आप लोगों को लग रहा यार शायद परचेज है कि हम गैस सॉरी ये गैस कंपनी से हम हीटर के लिए गैस परचेज करें तो शायद ये गैस हो। नो सॉरी परचेज नहीं तो परचेज का याद रखना परचेज वो चीज़ होती है जो आप अपने बिज़नेस के जो मेन एक्टिविटी होती है उसके लिए परचेज करते हो। लाइक एक बिज़नेस है मार्कर बेचने पेन बेचने वाला तो वो पेन खरीदेगा पेन बेचने के लिए, ठीक है? तो ये उसकी परचेज होगी और वो सेल करेगा। या वो कोई ऐसी परचेज करेगा जैसे कि उसके बिज़नेस में टेबलें बनानी है सारी जहाँ पर बैठ के एम्प्लॉयज़ काम करेंगे तो वो सारी परचेजेज होंगी, ठीक है? अब आता है एक्सपेंस ऑब्वियसली मैंने आपको बताया था फ़र्स्ट चैप्टर के फ़र्स्ट पार्ट में, पिछली वीडियो देख लेना दोबारा अगर समझ नहीं पड़ी तो ये एक्सपेंस होगा। ये बिज़नेस चलाने के लिए एक लगने वाला खर्चा है। अगर ये खर्चा नहीं लगेगा तो वो जो प्लम्बर्स बैठे होंगे वो सर्दी से फ्रीज हो जाएँगे तो वो काम नहीं होगा बिज़नेस नहीं चलेगा। तो ये एक ऐसा खर्चा है जो आपका बिज़नेस जो आपकी मेन एक्टिविटी है, जो मेन ट्रेडिंग एक्टिविटी है ट्रेडिंग मतलब जो आपका बिज़नेस जिस काम के लिए आपने बिज़नेस बनाया हुआ है, वो करने के लिए जो भी जो भी खर्चे लगेंगे they are classified as expenses अब मैं यूट्यूब पे लेक्चर दे रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है, मेरा कोई मोटिव नहीं है प्रॉफिट कमाने का, लेकिन एट the end कभी ना कभी चैनल मोनेटाइज होगा, पैसे मिलेंगे, ठीक है। एग्ज़ाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ। अच्छा अब ये पैसे कमाने के लिए मुझे अपनी ये बोलना पड़ रहा है। मुझे अपने मोबाइल की चार्जिंग यूज़ करनी पड़ी। वो चार्जिंग फ्री तो नहीं आती ना, इलेक्ट्रिसिटी लगती है तो मोबाइल चार्ज होता है ना। मुझे अपने लैपटॉप की बैटरी यूज़ करनी पड़ी है, मुझे अपना एक पेन यूज़ करना पड़ा है, मुझे अपना एक रजिस्टर यूज़ करना पड़ा है, मुझे अपना टाइम देना पड़ा है, ठीक है। तो इसमें जो इलेक्ट्रिसिटी के चार्जेस है वो एक एक्सपेंस होगा, क्योंकि मेरा लेक्चर देने का जो जो ऑब्जेक्टिव है उसको पूरा करने के लिए खर्चा लग रहा है, जो कि इलेक्ट्रिसिटी जो कि मेरे मोबाइल में चार्जिंग डाल, तो it is called expense. Which of the following will be paid for the for by petty cash. अच्छा, कौन सा ऐसा एक्सपेंस है जो पेटी कैश के थ्रू पे किया जाएगा? Car repairs on business owners private vehicle, आपको लगता है ये होगा। Packet of envelopes at a local store, आपको लगता है ये होगा। Paying a supplier for goods bought on credit, आपको लगता है शायद ये हो। वेजेस एंड सैलरीज, देखो अब हम एलिमिनेशन मेथड यूज करते हैं। वेजेस एंड सैलरीज नहीं भाई, वेजेस एंड सैलरीज तो बिजनेस का एक बहुत मेन चीज़ है, उसके लिए तो आपको महीना वेट करना पड़ता है, उसके बाद वो जाते हैं, तो उसमें तो अप्रूवल अप्रूवल आपको चाहिए होते हैं ना, तो डी तो नहीं हो सकता। Paying a supplier for goods bought on credit, क्या ये हो सकता है? नहीं भाई, इसके तो बड़ी पेमेंट्स हो सकती है, लाखों रुपए के गुड्स बॉट की बाय किए तो लाखों रुपए की जब पेमेंट एक बिजनेस करता है, तो मैंने आपको क्या, आप आगे टॉपिक पढ़ोगे कंट्रोल ओवर ट्रांजैक्शंस, तो ऑब्वियसली ऑब्वियसली जब लाखों रुपए की एक बिजनेस पेमेंट करे तो वो एक दो तीन अप्रूवल उसके लिए चाहिए होंगे, ठीक है। चेक करेगा फाइनेंस डिपार्टमेंट कि क्या ये गुड्स परचेज किए भी गए थे कि नहीं, कहीं हम फजूल में वैसे ही तो पेमेंट नहीं कर रहे। Packet of envelopes at local store, obviously यही है, ऑब्वियसली ये मैं आपको बताता हूँ क्यों क्यों है। अब एक एम्प्लॉय के घर जा रहे हैं, वो बीमार है, उसके घर जा रहे हैं, कुछ एम्प्लॉयज़ या कोई मैनेजर जा रहा है कंपनी की तरफ से, ठीक है। अब उसको एक एनवेलप चाहिए जिसमें वो थोड़े से पैसे डालेगा और देगा उसको एज अ मतलब कि उसके घर गए बीमार पुरसी के लिए, ठीक है। अब उस एनवेलप्स के लिए वो कहे यार मुझे तो एनवेलप्स चाहिए। अब आपको कंपनी ने कहा हमारे पास अभी एनवेलप्स मौजूद नहीं है, ठीक है। एडमिन आपको कहे एनवेलप्स तो मौजूद नहीं है। अब वो वेट कर ले दो दिन कि यार अब ये बंदा जाएगा, जाके अप्रूवल लेगा, फिर जाके मैं सौ रुपये के एनवेलप्स खरीदूंगा, तो ऑब्वियसली वो एम्प्लॉय भी ठीक होकर वापस ऑफिस आ जाएगा और आपके एनवेलप्स नहीं आए होंगे। तो ऑब्वियसली आप जब एनवेलप्स खरीदोगे, एक छोटा सा सौ डेढ़ सौ रुपये का मैक्सिमम खर्चा है, तो वो आपको पेटी कैश के थ्रू ही होगा। Car repairs on business owner private vehicle, नहीं भाई, car repairs on business private vehicle पे क्यों भाई, वो तो उसकी प्राइवेट व्हीकल है, उस पर अगर कंपनी के थ्रू अगर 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 पहले तो होते नहीं, अगर एक्सपेंस लग भी रहा है तो रिपेयर्स के एक्सपेंसेस कभी भी पेटी कैश के थ्रू नहीं पे किए जाते, ठीक है। Which of the following transaction are associated with payroll? Income from cash sale of computer used to calculate salaries. क्या ये पे पे पेरोल क्या मतलब पेरोल आपको मैंने बताया था ना सैलरीज, ठीक है। ऐसा कौन सी ट्रांजैक्शन है जो सैलरीज वाले उसमें आनी चाहिए? Income from cash sale of computer used to calculate salaries, नहीं भाई ये तो नहीं हो सकता। ये इसका मतलब ये पूछ रहे हैं कि जो कंप्यूटर जो सैलरीज कैलकुलेट करने में यूज़ हो रहा था उसको बेचा जो उससे पेमेंट आई है, क्या वो पेरोल में, पेरोल के हेड में आनी चाहिए? नहीं, वो तो पेरोल के हेड में नहीं आएगी, ठीक है। Postage and stationery office expenses, नहीं भाई ये तो पेटी कैश के थ्रू पे होते हैं और ये एक अलग ही वो होता है, इसका तो कोई काम नहीं है पेरोल से, इसमें कोई सैलरी का कोई हल्का सा भी कुछ नजर आ रहा है नहीं। Taxes on employees income, pension scheme payments and wages, obviously यही है। टैक्सेस ऑन एम्प्लॉय इनकम, जब आप एक कंपनी एक अपने एम्प्लॉय को सैलरी देती है तो गवर्नमेंट टैक्स लगाती है, तो कुछ टैक्स वो पहले से काट लेते हैं। अब वो बहुत ही एडवांस टॉपिक है, कुछ टैक्स कंपनी काट के एम्प्लॉय को सैलरी भेजती है, ठीक है। उसके अलावा जब एम्प्लॉय रिटायर हो जाता है उसको पेंशन देती है, वेजेस तो है ही सैलरीज, तो obviously C option is the correct. D देखते हैं credit purchase of safety equipment for delivery staff, नहीं ये तो है ही नहीं, ये तो कुछ और ही चीज़ है, ठीक है। कीपिंग अ रिकॉर्ड, अच्छा बिजनेस डिफरेंट ट्रांजैक्शंस कर सकता है, सेल्स भी कर सकता है, परचेजेस भी कर सकता है, और मोस्टली जो बिजनेसेस चल रहे होते हैं पाकिस्तान में वो क्रेडिट परचेज क्रेडिट सेल पे चल रहे होते हैं। तो हर बिजनेस ना रिकॉर्ड रखता है अपने पास, यार मैंने इस महीने इस दिन इतने की परचेज की है, क्रेडिट इतने पैसे मैंने आके उसको देने हैं। लाइक आपने सौ रुपये की परचेज किया तो आप अपने पास रिकॉर्ड रखोगे कि पेबल सौ रुपये का है, सेल की है तो आपने रिसीवेबल रिकॉर्ड करना है, सब कुछ आप रिकॉर्ड करते जाओगे, एक पूरा रिकॉर्ड अपने पास रखोगे, ठीक है। आप किसी भी ऑफिस घुसो ना, किसी दुकान पे भी घुसो तो उसके पास खाते पड़े होंगे। तो एक छोटी सी दुकान जब अपने खाते रखती है तो एक बड़ा बिजनेस तो ऑब्वियसली ऑब्वियसली अपने सारे रिकॉर्ड्स रखता है।
साल के आखिर में उसे देखना होता है उसने कितना प्रॉफिट कमाया, महीने के आखिर में देखना होता है। तो अगर उसके पास कोई रिकॉर्ड ही नहीं है और वैसे ही काम हो रहा है तो ऑब्वियसली वो कोई भी कैलकुलेशन नहीं कर पाएगा, कुछ भी नहीं कर पाएगा। अपने एम्प्लॉयज़ को जो सैलरीज दे रहा है उसकी उसने कैलकुलेशन रखनी होती है, सब कुछ रखना होता है। अगर वो नहीं रखेगा तो एम्प्लॉय आके कहेगा यार मुझे तो तुमने पैसे नहीं दिए, सैलरी नहीं दी। वो कहे, एम्प्लॉय कहेगा मैंने, एम्प्लॉयर कहेगा मैंने दी है, क्या प्रूफ बताओ। अब एम्प्लॉयर बैठ जाएगा ओ शिट यार मैंने तो कोई रिकॉर्ड नहीं रखा। तो रिकॉर्ड रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये बात अपने जहनों में डाल लो। आप अगर स्कूल में एडमिशन भी लेते हो ना एज ए स्टूडेंट, तो स्कूल वाले भी आपकी एक पूरी फाइल मेंटेन करते हो। जब आप स्कूल से टेंथ के बाद निकल जाते हो ना, तब भी वो फाइल उनके पास पड़ी होगी। आज भी आप जाओ स्कूल तो मे भी उनके पास फाइल पड़ी हो। अब तो डिजिटल हो गया, अब उनके उन्हें ऑनलाइन सेव की होती है फाइल, सारे रिकॉर्ड आपके पड़े होंगे, ठीक है। इसके बाद क्या हम टॉपिक आता है, की पर्सनल। अच्छा, हर कंपनी में कुछ ऐसे बंदे होते हैं जिनके पूछे बगैर कुछ ट्रांजैक्शंस नहीं हो सकती। अच्छा, एक कंपनी में ना HR department, human resource department, जितने एम्प्लॉयज़ की सैलरीज होती हैं, जितनी एम्प्लॉयज़ को हायरिंग करनी होती है, उनको निकालना होता है, उसके लिए कौन सा डिपार्टमेंट होता है? एचआर, ठीक है। अब एचआर का जो हेड है उससे पूछे बगैर क्या किसी एम्प्लॉय की सैलरी तय हो सकती है? नहीं, नेवर। उसको रखा इसी काम के लिए गया क्योंकि वो की पर्सनल है एक सैलरी सेट करने के लिए, ठीक है। अगर चलो मैंने आपको पेटी कैश पढ़ाया है तो पेटी कैश का एक बैलेंस जो मैंने आपको कहा था उसको एक हज़ार रुपये रोजाना दिया गया, ठीक है, एक स्पेसिफिक बंदा जो रखा हुआ है। अब उसको एक हज़ार रुपये देना है कि उसको पाँच सौ रुपये देना है, इसके लिए भी तो कोई अप्रूवल चाहिए ना, ऑब्वियसली चाहिए। उसके लिए भी कोई ना कोई फाइनेंस का बंदा होगा, सीएफओ होगा, जिसे कहते हैं चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, जिसका काम ही पैसों से सारा हिसाब किताब रखना होता है। तो ऑब्वियसली अब वो की पर्सनल हो गया पैसों के हिसाब में। इसी तरह डिफरेंट डिपार्टमेंट है और हर डिपार्टमेंट का अपना एक की पर्सनल होता है जिससे इजाज़त लिए बगैर कोई भी काम नहीं हो सकता। आप एक ग्रोसरी स्टोर पे जाते हो, इम्तियाज़ चले गए, इम्तियाज़ में आपको नज़र आएगा कि जितने भी उधर स्टाफ है डिफरेंट कपड़े पहने होंगे, कुछ ने येलो शर्ट्स पहनी होंगी, कुछ ने ब्लू शर्ट्स पहनी होंगी। तो वो क्या होता है, मे बी येलो शर्ट वाले उधर ऐसे बंदे हों जो हर एक शेल्फ लगा है जिसमें बिस्किट्स है, तो उसके दो बंदे खड़े हों। अब उस पूरे जो एक लाइन थी ना जिधर बिस्किट भी पड़े, मैगी भी खड़े पड़े, उन सब का एक और हेड होगा, ठीक है, वो फ्लोर इंचार्ज होगा, शेल्फ इंचार्ज या फ्लोर इंचार्ज जो भी होगा। अच्छा, अब किसी चीज़ में कोई मसला आता है तो अगर वो सॉल्व नहीं कर सकता, या कोई ऐसा काम लेना होता है कि मतलब हमारे पास इन्वेंट्री कम हो गई, हमने वापस ला के वेयर हाउस से मतलब मैगी सौ मैगी पड़े थे, ठीक है, शेल्फ पे, अब वो दस रह गए तो वापस सौ करने, अब इसको वापस करने के लिए वो जाएगा अपने शेल्फ इंचार्ज से परमिशन लेगा कि मैं जाके वेयर हाउस से ले आऊँ, वो कहेगा हाँ ले आओ, वो जाके लेगा। अपनी मर्जी से कुछ भी कोई नहीं कर सकता, ठीक है। बिजनेसेस में आपको किसी ना किसी से परमिशन लेनी होती है, अगर आप परमिशन नहीं लेंगे तो हर बंदा अपनी मर्जी के काम कर रहा होगा और कुछ भी सिस्टमेटिक तरीके से नहीं चल रहा होगा। एक टीचर भी जब कोर्स पढ़ाती है तो इंग्लिश का कोर्स पढ़ा रही है तो आपको पता होगा अगर फाइव क्लास में हो आप और आपको इंग्लिश का कोर्स पढ़ाया जा रहा है तो हर क्लास का अपनी एक सब्जेक्ट इंचार्ज होती हैं, जो कि एक बनाती हैं कि यार इस वीक तक इतना कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। अगर टीचर अपनी मर्ज़ी से करेगा तो हमें भी फाइनल टर्म्स आ जाए और आप लोगों के कोर्स ही कंप्लीट ना हुए तो इसलिए की पर्सनल का होना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद आता है कंट्रोल ओवर ट्रांजेक्शन जो मैंने आपको बताया था। देखो, हर ट्रांजेक्शन में जो मैंने आपको अभी बताई है कि एक सैलरी रखी जा रही है या एक सैलरी पे की जा रही है एम्प्लॉय को तो उसको अब कोई एक बंदा बैठा और वो अपनी मर्ज़ी से सैलरी पे कर दे, ठीक है? आज चलो आज सत्ताईस तारीख है या ट्वेंटी एट ही है, चलो ट्वेंटी एट को सैलरी पे होती है ट्वेंटी एट को ही सैलरी पे हो रही है। तो ये तो नहीं है कि यार अपनी मर्ज़ी से उठा के पे कर ले, ये तो फिर मैनेजर्स का फ़ायदा क्या हुआ? तो हर बिज़नेस में, हर कंपनी में, हर इंस्टीट्यूशन में कुछ तो हर ट्रांजैक्शन के ऊपर कुछ कंट्रोल्स लगाए गए होते हैं एस होते हैं। अगर कंट्रोल्स नहीं होंगे तो हर बंदा अपनी मर्ज़ी की ट्रांजैक्शंस कर रहा होगा और बिज़नेस का बेड़ा गर्क हो जाएगा। जो प्रॉफिट के लिए वो बनी है वो तो लॉस में चली जाएगी। इवन कि मैं आपको बताऊँ कि आप अगर अपने, अब आपके अबू की कोई दुकान है, ठीक है ग्रोसरी स्टोर है, उसमें अगर आप कोई परचेज भी करने जाते हो ना तो आप अपने अबू से पूछते हो। ये नहीं है कि आप खुद ही जाके बस परचेज कर लोगे, आप अभी नए नए आए और अपनी मर्ज़ी से परचेजिंग कर रहे हो। नहीं भाई, एक छोटी सी दुकान में भी आप जब कुछ चीज़ खरीदने लगते हो तो आप अपने ओनर से पूछते हो, जो आपका उधर हेड होता है उससे पूछ के वो चीज़ परचेज करते हो। तो एक बिज़नेस जिसमें लाखों करोड़ों का बिज़नेस चल रहा होता है तो ऑब्वियसली वहाँ पर ट्रांजेक्शन के ऊपर कंट्रोल रखा जाता है। देखो कैश का रिकन्सिलेशन की जाती है, जो आपको मैंने टिल बताया था, देखा जाता है कि यार क्या जो मैंने आपको कहा था कि फाइनेंस का बंदा है, उसने चेक किया ना कि यार पूरा हज़ार है कि नहीं, चाहे वो वाउचर्स की सूरत में हो या कैश की सूरत में हो। अगर वो नहीं होगा तो जो स्पेसिफिक बंदा रखा है वो अपनी मर्ज़ी के खर्चे भी करता जाएगा, सब कुछ करता जाएगा। कोई ट्रांजेक्शन के ऊपर कंट्रोल नहीं है, कोई बंदा आके रोज़ाना नहीं चेक कर। जब चेक करेगा वो भी कहेगा देखेंगे तब की तब। चेक करते और उधर एक डेढ़ लाख रुपए का कम हो जाते हैं पैसे लेट सपोज़ रोज़ाना उसको हज़ार रुपये दिया जा रहा है और कोई नहीं देखा जा रहा है, एक सौ पचास दिन बाद जब डेढ़ लाख रुपए दे चुके हैं उसको वन फिफ्टी डेज़ बाद, और आके आप चेक कर रहे हैं तो वो तो फिर वो बंदा भाग जाए, फिर कौन पकड़ेगा? बिज़नेस को तो डेढ़ लाख रुपए का लॉस हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव लाख का लॉस हो जाएगा। सो कंट्रोल रखना ट्रांजेक्शन के ऊपर बहुत बहुत ज़रूरी है। अच्छा टाइमिंग ऑफ़ ट्रांजेक्शन ये वही बात है कि बिज़नेस में डिफरेंट टाइम पे डिफरेंट ट्रांजेक्शन हो रही होती हैं, जैसे सैलरीज एंड वेजेस हैं तो महीने में सिर्फ़ एक दफ़ा होगी परचेजेज हैं तो शायद महीने में रोज़ाना ही हो रही हो, हर रोज़ तीस दफ़ा परचेजेज हो रही हो। कोई मार्कर खरीदना है तो ऑब्वियसली महीने के स्टार्ट में बहुत सारे मार्कर्स आके खरीद लेंगे तो वो एक टाइम की ट्रांजेक्शन है, ठीक है। अच्छा कंक्लूजन भी आ गई, इसमें आप पढ़ सकते हो, अपने आप को चेक कर सकते हो कि आपने इसमें क्या क्या पढ़ा है, इसमें आप की टर्म ज़रूर पढ़ लेना, आपको इसमें सब कुछ मैंने बताया है। इन क्वेश्चंस को अपने जहन में खुद ही सॉल्व करना है तो आपको समझ पड़ जाएगी आपको चैप्टर आता है कि नहीं। और ये एग्ज़ाम स्टाइल क्वेश्चन ज़रूर सॉल्व करना, इसके आखिर में भी आंसर होता है, लेकिन पहले खुद सॉल्व करना है, ना समझ आए फिर टॉपिक देखना, फिर ना समझ आए आखिर में देखना, आप आखिर में सोल्यूशन देखते हो आपको फिर भी टॉपिक नहीं समझ आती तो ग्रुप में पूछ लेना, मैं आपको ग्रुप में जवाब दे दूँगा कि यार इसका अगर बी ऑप्शन है तो बी क्यों सही है। मैं नहीं दूँगा तो कोई ना कोई दूसरा स्टूडेंट दे देगा। मैंने एम ए वन पढ़ाया था, वहाँ पर ग्रुप में बड़े एक्टिव स्टूडेंट्स से एक दूसरे को हेल्प कर रहे थे, ठीक है।
तो हमारा यहाँ पर चैप्टर वन ख़त्म होता है। आई होप कि आपको चैप्टर वन मैंने सही तरीके से पढ़ा दिया होगा। कोई भी और इशू रहता है, कोई टॉपिक आपको समझ नहीं आई, दोबारा देखो, फिर नहीं समझ आती, आके ग्रुप में पूछो, मैं आपको एक वॉइस में समझा दूंगा। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।